नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप में एक नया अपडेट आ चुका है और ये अपडेट नया वर्जन 11.1 का पोषण ट्रैकर ऐप में आ चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप को कब अपडेट किया गया है, 3 जनवरी 2022 को, यानी कि इस नए साल का ये पहला अपडेट पोषण ट्रैकर ऐप में आ चुका है। और इस अपडेट में हम लोग जानेंगे कि जो anganbari सेविकाओं के साथ पोषण ट्रैकर में पिछले कुछ दिनों से जो समस्याएं चल रही थी, वो समस्याएं इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करने से ठीक होगा या नहीं। जैसे कि कई सारी anganbari सेविकाओं का हमें कमेंट प्राप्त हो रहा था कि ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है, इस पोषण ट्रैकर ऐप में जैसे ही हम लोग लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करने में भी anganbari सेविकाओं को परेशानी हो रही है। जिनका लॉगिन नहीं हो पा रहा है वो भी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और जो anganbari सेविकाओं के साथ ये जो बेनिफिशरी वाला जो ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो ये सभी मॉड्यूल आपका जल्दी से ओपन नहीं हो पाता है और इसमें आपको वर्क करने में काफ़ी सारी परेशानियां होती है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप में जो मॉड्यूल दिए गए हैं उसको फास्ट कैसे करेंगे और इसको ठीक कैसे करेंगे। तो आप सभी anganbari बहनों के लिए आज की ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। अगर आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं और आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड जो भी नई नई जानकारियाँ हैं वो आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। जैसे कि पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो anganbari सेविकाओं को लॉगिन करने में परेशानी हो रही थी तो वो anganbari सेविकाएं इस पोषण ट्रैकर ऐप में लॉगिन कैसे करेंगी। जैसे मैं अभी इसको अपडेट नहीं कर रहा हूँ, अपडेट करने से पहले ही बता रहा हूँ कि आपको लॉगिन करने में परेशानी हो रही है तो आपका जो परेशानी है वो कैसे ठीक होगा। तो देखिए, जैसे कि यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है। उसके बाद यहाँ पे 4 अंकों का एम पिन डाल देना है। एम पिन डालने के बाद आपको इस लॉगिन वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है ये इस प्रकार से लॉगिन नहीं होगा। आपको लॉगिन करने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपना नेट ऑफ करना होगा। जैसे ही आप अपना नेट ऑफ करेंगे और नेट ऑफ करने के बाद आप यहाँ पे ऑफलाइन मोड में लॉगिन करेंगे तो आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो सिंपली लॉगिन हो जाएगा। देख सकते हैं हमने यहाँ पे ऑफलाइन मोड में यहाँ पे लॉगिन किया है तो जल्दी से लॉगिन हो चुका है। और हम लोग नेट ऑन करके लॉगिन करते हैं तो यहाँ पे लॉगिन नहीं हो पाता है। लॉगिन होने के बाद आप यहाँ पे नेट को ऑन कर सकते हैं। ऑन करने के बाद आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप पर काम है वो आप आसानी से कर पाएंगे।
तो चलिए अब हम सबसे पहले पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लेते हैं और अपडेट करने के बाद देखते हैं कि वो जो पोषण ट्रैकर ऐप के मॉड्यूल हैं वो मॉड्यूल जल्दी से ओपन हो रहे हैं या नहीं। तो आपको क्या करना है, इस अपडेट वाले पे क्लिक कर देना है। जब तक ये पोषण ट्रैकर अपडेट हो रहा है तब तक आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये बहुत बड़ा अपडेट नहीं है, चार पॉइंट कुछ एमबी का ये अपडेट है। आपका जो अपडेट है वो जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि हमारा जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के बाद सिंपली हम इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जैसे ही पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन किया तो पहले हम लोग का जिस प्रकार से पोषण ट्रैकर ऐप ओपन हो रहा था ठीक उसी प्रकार से ये नया वाला update Poshan tracker app open हो रहा है। जैसे कि आप सभी को याद होगा कि पिछला अपडेट जो आया हुआ था जिसमें 8 जनवरी से 14 जनवरी 2022 के बीच जो स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा अभियान चलने वाला था तो उसको पोषण ट्रैकर ऐप के होम पेज पे रखा गया था, जिसपे anganwadi worker, parents and guardians and agency representative वाले जो ऑप्शन आपको दिख रहे थे वो ऑप्शन यहाँ से हटा दिया गया है, क्योंकि वो जो अभियान है वो 8 जनवरी से 14 जनवरी के बीच होने वाला नहीं है। उसको अभी फ़िलहाल के लिए स्थगित कर दिया गया है। कोविड नाइन्टीन का जो संक्रमण बढ़ रहे हैं उसको देखते हुए उसको अभी स्थगित कर दिया गया है। चलिए हम लोग फिलहाल इस अपडेट में पोषण ट्रैकर ऐप का जो समस्याएं हैं उसको देख रहे हैं, वो ठीक हुआ है या नहीं, ये सारा चीज़ मैं आपके सामने ही करके दिखा रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन किया। ओपन करने के बाद डायरेक्टली हम सीधे पोषण ट्रैकर ऐप के होम पेज पे आ जा रहे हैं। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे जो बेनिफिशरी वाला कैटेगरी आप लोग देख रहे हैं इस पर आपको टच कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं देख सकते हैं कि आपका जो भी मॉड्यूल है वो एकदम जल्दी से ओपन हो जा रहे हैं। यहाँ पे पहले हमने आपको दिखाया कि जो भी मॉड्यूल थे वो ओपन नहीं हो पा रहे थे, यानी कि जो बग फिक्सेस थी वो इस इसमें से हटा दिए गए हैं। जैसे कि अब किसी भी मॉड्यूल को हम लोग ओपन करेंगे तो आपका जो भी लिस्ट है वो एकदम जल्दी से खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आप किसी भी मॉड्यूल पे क्लिक करके देख सकते हैं कि आपका जो भी मॉड्यूल है वो एकदम फास्ट अब काम करने लगा है। जो इस प्रकार की समस्याएँ थी पोषण ट्रैकर ऐप में उसको यहाँ से हटा दिया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं कि इसमें और कुछ नया अपडेट नहीं जुड़ा है, सिर्फ इसी अपडेट को यहाँ पे किया गया है कि जो समस्याएँ पोषण ट्रैकर ऐप में चल रही थी उसको यहाँ से फिक्स कर दिया गया है। अब आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में ईजिली वर्क कर सकते हैं, अब आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो आप सभी anganbari बहनें हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये जो 11 पॉइंट का नया वाला अपडेट आया हुआ है, इस अपडेट को करने के बाद आपका पोषण ट्रैकर ऐप फर्स्ट काम कर रहा है या नहीं, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो उम्मीद है कि आज के इस वीडियो में हमने आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप समझा दिया है। वीडियो आप सभी को कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें एवं इस वीडियो को अन्य anganbari बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।